सरकार के द्वारा अगले वित्तीय वर्ष के लिए अनुमानित आय और अनुमानित व्यय का ब्यौरा ही बजट कहलाता है। फिर से, सरकार के द्वारा अगले वित्तीय वर्ष के लिए अनुमानित आय और अनुमानित व्यय का ब्यौरा ही बजट कहलाता है। सरकार को आय कहाँ से प्राप्त होती है? सरकार को दो प्रकार से आय प्राप्त होती है, राजस्व आय और पूंजीगत आय। राजस्व आय कौन सी आय है? राजस्व आय वह आय है जिससे ना तो देयता उत्पन्न होती है, ना ही परिसंपत्तियों में कोई कमी आती है। पूंजीगत आय कौन सी होती है? पूंजीगत आय वह आय होती है जिससे या तो देयता उत्पन्न होती है या परिसंपत्तियों में कमी आती है। इन दोनों में से एक चीज़ ज़रूर होगी। अब <clears throat> राजस्व आय में क्या क्या शामिल है? राजस्व आय में सबसे पहले कर, करों से आय शामिल है, फिर करेतर आय शामिल है। करों से सरकार को कहाँ कहाँ से आय प्राप्त होती है? कर कई प्रकार के होते हैं, जैसे प्रत्यक्ष कर, अप्रत्यक्ष कर। प्रत्यक्ष कर वे कर होते हैं जो जिस पर लगाए जाते हैं उसी को सहन करने पड़ते हैं, जैसे आय पर लगाया गया कर, संपत्ति पर लगाया गया कर। अप्रत्यक्ष कर अप्रत्यक्ष कर वे कर होते हैं जो लगाए किसी और पर जाते हैं और सहन किसी दूसरे को करने पड़ते हैं, जैसे वस्तु पर लगाया गया कर। वस्तु पर जब भी कर लगेगा तो वह कर कहाँ तक पहुँचेगा? उपभोक्ताओं तक पहुँचेगा। जब वस्तु खरीदी जाएगी तो उसकी कीमतें बढ़ा दी जाएँगी। तो अप्रत्यक्ष कर लगते किसी और पर हैं, सहन कोई दूसरा करता है। इसी तरह से मूल्य वृद्धि कर, वजनानुसार कर। मूल्य वृद्धि कर जैसे अपने भारत में वैट सिस्टम है, वैल्यू एडेड टैक्स। जितनी किसी उत्पादक ने मूल्य वृद्धि की है उसके हिसाब से टैक्स लगता है। वजनानुसार कर, वजन के अनुसार कर लगता है। इसी प्रकार से प्रगतिशील और प्रतिगामी कर। प्रगतिशील कर वो कर होते हैं जो आय के बढ़ने के साथ साथ बढ़ते चले जाते हैं। प्रतिगामी कर वो कर होते हैं जो स्थिर होते हैं, जैसे सभी आय वर्ग वाले लोगों पे 10 परसेंट टैक्स लगा दें तो यह प्रतिगामी कर होगा। कम आय वालों पर कम टैक्स, ज़्यादा आय वालों पर ज़्यादा टैक्स होगा तो ये प्रगतिशील कर होगा। भारत जैसे देश में प्रगतिशील कर लग रहे हैं ताकि आय की असमानता को कम किया जा सके। ये थी करों से आय। अब आता है करेतर आय या गैर कर आय।
गैर कर आय का मतलब है फ़ीस, लाइसेंस, एस्चीट। फ़ीस करों का, करों के बिना, करों के अलावा हम कौन कौन सी चीज़ें हैं जिससे सरकार को आय प्राप्त होती है। जैसे हम सरकार को फ़ीस देते हैं, लाइसेंस बनवाते हैं, परमिट बनवाते हैं तो इसके लिए खर्च करते हैं। जैसे आपने ड्राइविंग लाइसेंस बनवाया हो या किसी व्हीकल के लिए परमिट लिया हो तो हमें सरकार को इसकी परमिशन लेने के लिए पैसा देना पड़ता है। तो यह सरकार की आय है। तो फ़ीस से, लाइसेंस से सरकार को आय प्राप्त होती है। ऐसे ही एस्चीट एस्चीट होता है किसी के उत्तराधिकारी नहीं है, मान लो तो उसकी पूरी संपत्ति सरकार की संपत्ति बन जाती है तो यह एस्चीट में शामिल है। ये सारी जो करों से आय है और गैर कर आय है, ये सारी कौन सी आय में आई? राजस्व आय। क्यों? क्योंकि इन इन सब आय से ना तो देयता उत्पन्न होती है और ना ही परिसंपत्तियों में कोई कमी आती है। इसके बाद आता है पूंजीगत आय। पूंजीगत आय वह आय है जिससे या तो देयता उत्पन्न होगी या परिसंपत्तियों में कमी आएगी। इन दोनों में से कोई एक चीज़ ज़रूर होगी। यदि एक चीज़ है दोनों में से तो वह आय पूंजीगत आय है। इसमें निम्न चीज़ें शामिल हैं। नंबर एक, विनिवेश। सरकार जब अपनी परिसंपत्तियों को निजी क्षेत्र को बेचती है तो उसे विनिवेश कहते हैं। विनिवेश होगा तो सरकार को आय प्राप्त हुई। सोचो अब ये कैसे हुआ होगा? ये परिसंपत्तियों में कमी आने से हुआ। सरकार की परिसंपत्तियाँ कम हो गई क्योंकि सरकार ने कुछ बेचा तो सरकार की परिसंपत्तियाँ कम हुई तो उसे पैसे मिले। तो यह आय कौन सी आय में शामिल होगी? पूंजीगत आय में। सेकंड नंबर, उधार लेना। जब हम किसी दूसरे देश से ऋण लेते हैं तो हमारी देयता उत्पन्न होती है। एक बार तो हमारे पास पैसे आ जाते हैं, फिर हमें लौटाने पड़ते हैं, तो देयता तो उत्पन्न हुई, तो ये कौन सी आय में आएगा? ये भी पूंजीगत आय में आएगा क्योंकि देयता उत्पन्न होती है। तीसरा, यदि किसी ने हमसे ऋण लिया है, सरकार से ऋण लिया है और वह ऋण सरकार को वापस मिला, तो यह भी पूंजीगत आय होगी क्योंकि उससे सरकार की परिसंपत्तियों में कमी आ गई। जो उधार दे रखा था उसके बदले में प्रतिवर्ष सरकार को कुछ ब्याज मिलता था, अब वह ब्याज मिलना बंद हो गया, तो यह भी सरकार की कौन सी आय में शामिल है? पूंजीगत आय में। तो तीन पॉइंट हुए। विनिवेश से सरकार को क्या होता है? परिसंपत्तियों में कमी आती है। उधार की वापसी हुई तो भी परिसंपत्तियों में कमी आती है। किसी दूसरे देश से उधार लिया तो देयता उत्पन्न होती है। तो जब भी राजस्व आय और पूंजीगत आय, इसमें से कोई भी उदाहरण पूछ लें, कि ये किसमें शामिल है। तो आप राजस्व का पॉइंट है तो आपको दोनों पॉइंट लिखने हैं कि ना तो देयता उत्पन्न होती है, ना ही परिसंपत्तियों में कमी आती है। और अगर ये पूंजीगत का पॉइंट है तो दोनों में से एक चीज़ आएगी। आप लिखेंगे इससे देयता उत्पन्न होती है या आप लिखेंगे इससे परिसंपत्तियों में कमी आती है। वो आप देखेंगे कि इससे क्या प्रभाव पड़ा। तो इज़ इट क्लियर? राजस्व आय और पूंजीगत आय। अब आता है सरकार कहाँ कहाँ खर्च करती है। सोचिए आप सरकार का खर्च कौन कौन सा है। सरकार बेरोजगारी भत्ता देती है, सरकार वृद्धावस्था पेंशन देती है, सरकार शिक्षा पर खर्च करती है, स्वास्थ्य पर खर्च करती है, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनाने पर खर्च करती है, सड़क बनाने पर खर्च करती है, पुल बनवाती है, बाँध बनवाती है, सेना पर खर्च करती है, सुरक्षा पर खर्च करती है। और भी सोचिए आप कौन कौन से खर्च सरकार के द्वारा किए जाते हैं। इन जो भी खर्च सरकार करती है, इन खर्चों को दो भागों में बांटा गया है, राजस्व व्यय और पूंजीगत व्यय। राजस्व व्यय वह व्यय है जिससे या तो ना तो देयता में कमी आएगी और ना ही परिसंपत्तियों में कोई वृद्धि होगी। राजस्व व्यय वे व्यय हैं जिससे ना तो देयता में कोई कमी आती है और ना ही परिसंपत्तियों में कोई वृद्धि होती है। अब सोचिए कौन कौन से पॉइंट आएँगे। जैसे बेरोजगारी भत्ता दिया सरकार ने, या वृद्धावस्था पेंशन दी सरकार ने, या सुरक्षा पर खर्च किया, पुलिस पर खर्च किया। ये खर्च सरकार के कौन से खर्च हैं? राजस्व खर्च हैं। क्यों? क्योंकि ना तो इससे सरकार की कोई देयता कम हुई, यानी किसी को लौटाने नहीं थे सरकार ने जो लौटा दिए, और ना ही इससे कोई परिसंपत्तियों में कमी आई। तो जब भी आप उदाहरण दें राजस्व व्यय के, तो वो हैं बेरोजगारी भत्ता, वृद्धावस्था पेंशन, सेना पर खर्च, पुलिस पर खर्च। सेना और पुलिस पर खर्च को हम राजस्व में क्यों शामिल कर रहे हैं? क्योंकि ये शांति और व्यवस्था बनाने के लिए है, ये पूंजीगत खर्च नहीं है। दूसरा पॉइंट आता है पूंजीगत व्यय। पूंजीगत व्यय वे व्यय हैं जिससे या तो देयता में कमी आएगी या परिसंपत्तियों में वृद्धि होगी। इन दोनों में से कोई एक चीज जब होगी तो इसका मतलब वो पूंजीगत व्यय है। जैसे सरकार ने सड़क बनवाई, बाँध बनवाया, कोई भी बिल्डिंग बनवाई, तो ये खर्च कौन से खर्च होंगे? ये सरकार के पूंजीगत खर्च होंगे, क्योंकि इनसे परिसंपत्तियों में वृद्धि होती है।
सरकार ने किसी दूसरे देश से ऋण लिया, उस ऋण को लौटा दिया, वो खर्च भी कौन सा खर्च है? पूंजीगत खर्च। क्यों? क्योंकि उससे देयता कम हो गई। जब देयता कम होगी तो ये कौन से व्यय में आएगा? पूंजीगत व्यय में। शिक्षा पर खर्च करती है, स्वास्थ्य पर खर्च करती है, आवास पर खर्च करती है। जो शिक्षा और स्वास्थ्य पर खर्च है, ये भी पूंजीगत खर्च है। किसी भी तरह का, जैसे आप पर कोई खर्च किया गया है या हम अध्यापकों को सरकार आय दे रही है या किसी भी सरकारी अपने स्कूल के किसी भी कर्मचारी को पैसे मिल रहे हैं या हॉस्पिटल जाओ, हर कर्मचारी को वहाँ पैसे मिल रहे हैं, सरकार उन पर खर्च कर रही है। ये सारा खर्च भी पूंजीगत व्यय है। क्यों? क्योंकि आप सब, हम सब जो ह्यूमन बीइंग हैं, हम सब मानव पूंजी हैं, तो हम सब पर किया गया खर्च भी एक किस्म से पूंजी निर्माण है। यानी हम सब सरकार की परिसंपत्तियाँ हैं, देश की परिसंपत्तियाँ हैं, जो आने वाले समय में जैसे आप उत्पादक बनेंगे या इस समय हम उत्पादक हैं, तो जो भी खर्च किया जा रहा है वो पूंजी निर्माण कहलाएगा। तो पूंजीगत पदार्थ में वृद्धि हुई या परिसंपत्तियों में वृद्धि हुई, एक ही चीज है। तो पूंजीगत व्यय कौन सा व्यय हुआ? पूंजीगत व्यय वह व्यय है जिससे या तो देयता में कमी आती है या परिसंपत्तियों में वृद्धि होती है। इसके उदाहरण आप लिख दीजिएगा कि सड़क बनाने पर खर्च, पुल बनाने पर खर्च, बाँध बनाने पर खर्च, किसी भी तरह की बिल्डिंग बनाने पर खर्च, शिक्षा पर खर्च, स्वास्थ्य पर खर्च और सरकार द्वारा विदेशों को लौटाए गए ऋण। ये सरकार के द्वारा सारे खर्च होते हैं। ये शब्द जरूर आए कि सरकार के द्वारा ये खर्च किए जाते हैं, तो ये खर्च कौन से खर्च आएँगे? पूंजीगत व्यय। तो दोनों में अंतर स्पष्ट हुआ कि राजस्व व्यय और पूंजीगत व्यय, पहले दोनों पॉइंट लिखने हैं, फिर दोनों के उदाहरण, कम से कम तीन या चार उदाहरण आपको देने हैं। और पेपर में यदि ये पूछ लिया जाए कि निम्नलिखित में से कौन सा व्यय राजस्व व्यय है और कौन सा पूंजीगत, तो आप पहले तो पहचानेंगे कि इनमें से किस से, अगर आपको लगता है ये देयता कम कर रहा है या आपको लगता है इससे परिसंपत्तियां बढ़ रही हैं, तो ये समझ लेना ये कौन सा व्यय है, पूंजीगत। और ऐसा खर्च जो आपको लग रहा है ना तो इससे कोई देयता कम हुई और ना ही इससे कोई परिसंपत्तियां बढ़ी, तो वो कौन से व्यय में आ जाएगा? राजस्व व्यय। तो सबसे पहले आपने ये बताना है कि ये कौन से व्यय का हिस्सा है।
फिर आपने कारण ज़रूर लिखना है। पेपर में कारण के नंबर मिलते हैं। आप यदि करेक्ट भी लिखा है कि ये राजस्व व्यय का हिस्सा है और आपने रीज़न नहीं लिखा तो आपको कोई मार्क्स नहीं मिलेगा। रीजनिंग ज़रूर देनी है। राजस्व व्यय में दोनों पॉइंट लिखने होंगे, ना तो देयता कम होती है और ना ही परिसंपत्तियाँ बढ़ती हैं। और पूंजीगत व्यय में कोई एक पॉइंट आएगा। आपने अगर देखा कि इससे परिसंपत्तियाँ बढ़ती हैं तो आप लिखिए सरकार के इस खर्च से परिसंपत्तियों में वृद्धि होती है, इसलिए ये पूंजीगत व्यय है। और अगर आपको लगता है इससे देयता कम हुई है तो देयता का पॉइंट आएगा। Is it clear? Okay. अब।